हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मेरे शायद pregnancy का आखिरी वीडियो होगा, क्योंकि आज मैं हम लोग हॉस्पिटल में आ गए हैं, क्योंकि कल से मेरा थोड़ा बहुत तबीयत ख़राब हुआ था, बार बार उल्टियाँ भी हो रही थी। तो इसी वजह से हम लोग कल ही डॉक्टर को मेरे हस्बैंड जी ने फ़ोन किया था, तो तब डॉक्टर ने बोला कल सुबह आकर एडमिट होने के लिए। तो बस हम लोग इसीलिए आए हैं। अभी सुबह का ग्यारह बज रहा है। तो अभी अभी हस्बैंड जी ने डॉक्टर के साथ फ़ोन पे बात किया था, तब डॉक्टर ने डायरेक्टली एडमिट होने के लिए बोल दिया। लेकिन हम लोग नहीं चाहते थे, क्योंकि पहले मेरा अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट आ जाए, डॉक्टर को चेकअप दिखा ले, तभी हम लोग एडमिट हो जाएंगे अगर डिलीवरी होता है तो। लेकिन डिलीवरी बिना डिलीवरी के आज अगर एडमिट हो गए तो बहुत दिन लगेगा और बहुत दिन में बहुत सारा खर्च भी होगा। तो इसी वजह से हम लोग पहले से एडमिट होना नहीं चाहते थे, लेकिन डॉक्टर के कहने से हम लोग यहाँ पर एडमिट हो गए। तो डॉक्टर ने बोला शाम के सात बजे अल्ट्रासाउंड वगैरह होगा, तब पता चलेगा कि क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। तो बस हम लोग उसी का वेट कर रहे हैं सात बजे का। तो बस क्या होता है पता नहीं है, अभी देखते हैं क्या होता है। तो थोड़ा बहुत हम लोग सामान वगैरह लेकर आ गए हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए उसके बाद ही डायरेक्टली उसी दिन ही मेरा मतलब बिना लीवर पेन के ही डिलीवरी हो गया था। क्योंकि मैं हम लोग अल्ट्रासाउंड के बाद डॉक्टर ने एक घंटे के बाद ही मेरा सीज़र सिज़ेरियन हुआ है, मेरा नॉर्मल डिलीवरी नहीं हुआ था कुछ प्रॉब्लम की वजह से। डॉक्टर ने बोला था नॉर्मल डिलीवरी भी हो सकती है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम होगा, तो इसीलिए ही हम लोगों ने ही डिसाइड किया था, हस्बैंड ने डिसाइड किया था अगर प्रॉब्लम होता है तो रिस्क है, तो फिर हम लोग सिज़ेरियन ही कर दो। तो डॉक्टर ने सिज़ेरियन एक घंटे के बाद ही मेरा सीज़र हुआ था। तो वो तीन दिन इतना पेनफुल था, मतलब आज भी बहुत ही पेन कर रहा था, मैं बिस्तर से उठ भी नहीं पा रही थी। आ, शायद आप सबको जितने औरत लोगों का सीज़र हुआ है तब उन सबको शायद पता होगा कितना पेनफुल होता है वो तीन दिन। तो उसी के बाद डायरेक्टली छठा दिन है ये, हम लोगों ने सामान वगैरह पैक कर लिया है, क्योंकि आज हम लोग यहाँ से डिस्चार्ज होके जा रहे थे, डॉक्टर की वेट ही कर रहे थे। तो बस डॉक्टर के आके सिग्नेचर ले ले, उसके बाद हम लोग यहाँ से निकलेंगे। यहाँ से जाने के बाद हम लोग के घर में पूजा वगैरह होता है, वो मैं आप सबके साथ नेक्स्ट वीडियो में आप सबके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।